नमस्कार दोस्तों, welcome to EXAMgyan Mantra। तो दोस्तों राजस्व लेखपाल 2015, ठीक है, परीक्षा के प्रथम पाली के पेपर को आज हम लोग कवर करने वाले हैं, जिसमें सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन रहेंगे 25। ठीक है, आपको पता होगा टोटल 100 क्वेश्चन पूछे गए थे जो कि 80 नंबर के थे पिछले पेपर में। तो जो जीके का पार्ट था इसको हम लोग कवर करेंगे। Hindi का दोस्तों हम लोग पहले से पूरी वीडियो Hindi की कवर कर चुके हैं, उसमें जो 25 क्वेश्चन पूछे गए थे इस परीक्षा में उनको हम लोगों ने कवर किया था। ठीक है, वीडियोस के सेक्शन में जाके आप उस पूरी वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही साथ चलिए आज कवर करते हैं सामान्य ज्ञान के 25 क्वेश्चन। आज ये प्रथम पाली है, इसी प्रकार से लगातार हम लोग द्वितीय पाली राजस्व लेखपाल साथ ही साथ चकबंदी लेखपाल परीक्षा के प्रथम और द्वितीय पाली के पेपर को कवर करने वाले हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जैसे ही हम लोग वीडियो अपलोड करेंगे आपके पास अपडेट आ जाएगा। जिन लोगों ने दोस्तों अभी तक नोटिफिकेशन बेल को प्रेस नहीं किया है, भाई नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे सेट जरूर कर लेना, ये मेरी आपसे पर्सनल रिक्वेस्ट है। ठीक है, ऑल पे सेट कर लेना, जिससे जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आता है सबसे पहले आपको मिल जाएगा। क्लियर, चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। दोस्तों ये ऑफिशियल पेपर है, ठीक है, राजस्व लेखपाल परीक्षा का। ये आपको जैसा कि यहाँ पे दिख रहा होगा, ये टाइम वगैरह सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, अधिकतम अंक जैसा कि मैंने कहा 100 क्वेश्चन पूछे गए थे जो कि 80 आपके, ठीक है, नंबर के थे, 20 नंबर का इंटरव्यू रखा गया था इसमें। क्लियर। और दोस्तों ये जो पेपर हुआ था आपका, इसमें एक क्या चीज़ थी, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं थी आपकी। ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं थी आपकी, तो बच्चों ने अच्छे खासे क्वेश्चन इसमें टिक किए थे। चलिए जीके के क्वेश्चन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये इसमें गणित का पार्ट आ गया। चलिए सामान्य जानकारी, ये English दिया गया है यहाँ पे, जो लोग English स्ट्रीम से हैं आप भाई इसको देख सकते हैं। ये हम लोग आ, Hindi में इसको कवर करेंगे। साथ ही साथ जो ऑफिशियल आंसर की थी, ठीक है, इस परीक्षा के बाद UPSSSC के, उसके अकॉर्डिंग इन आंसर को हम लोग टिक करेंगे। तो आप ये जो ये वाले टिक दिख रहे हैं ना, इनको इग्नोर कर सकते हैं। क्लियर। चलिए पहला क्वेश्चन दोस्तों, लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवार बनने की न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? 25 वर्ष होती है लोकसभा उम्मीदवार बनने के लिए उम्मीदवार की आयु सीमा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सॉफ्ट बैंक, यहाँ एक खाली स्थान दिया गया है, और फॉक्सकॉन टेक्नोलॉजी ग्रुप ने एक संयुक्त उपक्रम S B G clean net clean tech बनाया, जो कि ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट में 10 वर्षों के लिए लगभग 20 बिलियन का निवेश करेगा। ठीक है, तो ये दोस्तों भारतीय इंटरप्राइजेज और सॉफ्ट बैंक और फॉक्सकॉन टेक्नोलॉजी ने बनाया था। ठीक है, उत्तर क्या हो जाएगा इसका, भारतीय टेक्नोलॉजी इंटरप्राइजेज। हमारे रुधिर में ऑक्सीजन का परिवहन एक प्रोटीन द्वारा होता है, जिसका क्या नाम है, सबको पता होगा, हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन का परिवहन होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें, किस देश ने कोपा अमेरिका 2015 जीता था? करंट अफेयर का क्वेश्चन है। चिली ने जीता था उस टाइम कोपा अमेरिका। क्लियर, किसने जीता था? चिली ने जीता था। 16 अगस्त दो उन्नीस सौ छियालीस को प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस किसके द्वारा मनाया गया था? मुस्लिम लीग के द्वारा मनाया गया था प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस। क्लियर।
चोरी चोरा घटनाकांड कब हुई थी, कब हुआ था चोरी चोरा घटनाकांड? तो दोस्तों 5 फरवरी 1922 को हुआ था ये, ठीक है। ये जो भाई जिसने अभी पेपर ही सॉल्व किया था ये गलत लगाया है ए, इसका ऑप्शन नंबर सी होगा अपना, 5 फरवरी 1922 को। निम्नलिखित में से सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व कौन सा है दोस्तों? तो फ्लोरीन होता है, ठीक है। इनमें से फ्लोरीन सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व है, बी अपना आंसर हो जाएगा। ये थोड़ा फंसाने वाला क्वेश्चन है, एनपीपी से क्या अभिप्राय है आपका, ठीक है, एनपीपी से आपका क्या अभिप्राय है ये इसमें पूछा गया है। उत्तर हो जाएगा दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर 68 है जो उसका, सिक्सटी एट नहीं फिफ्टी एट है ये, उत्तर हो जाएगा इसका option number B, national population policy, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका उत्तर हो जाएगा, नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत की उच्चतम वार्षिक वर्षा कहाँ पर दर्ज की गई है? जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी एक दो साल से कर रहे होंगे या फिर लगभग अच्छे से कर रहे होंगे जो लोग तैयारी, सबको आंसर इसका पता होगा, मासिनराम मेघालय, ठीक है, उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जून 2015 के चौथे सप्ताह में दो उद्यमियों और अनेक नागरिक निकायों के बीच अपशिष्ट प्रबंध पर समझौता हुआ है। इसका उत्तर गुजरात था, ठीक है, असम नहीं था इसका उत्तर, गुजरात इसका आंसर था सही वाला। अगला क्वेश्चन देखें दोस्तों, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था तो जहीर अब्बास को चुना गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो दोस्तों नमक कर के विरुद्ध था, ठीक है, ये सविनय अवज्ञा आंदोलन किसके विरुद्ध था? नमक कर के विरुद्ध। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अनावरण पर किसी पदार्थ का वायु से नमी का अवशोषण करने का गुण क्या कहला, आ, कहा जाता है? तो दोस्तों प्रस्वेदन कहा जाता है, ठीक है, उत्तर क्या हो जाएगा अपना? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, प्रस्वेदन। अंतर्राष्ट्रीय गमन क्या होता है? माइग्रेशन आप सभी को पता होगा, देशों के बीच में लोगों का संचलन, ठीक है, आपने कई बार बर्ड्स का माइग्रेशन सुना होगा, ठीक है, बर्ड्स का माइग्रेशन आपने कई बार सुना होगा, ठीक है, तो देशों के बीच में लोगों का संचलन कहलाता है अंतर्राष्ट्रीय माइग्रेशन। प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणी छोर कन्याकुमारी स्थित है, ठीक है, तो प्रायद्वीपीय इसमें से ऑप्शन में से जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है, ठीक है, जैसे ये अपनी पृथ्वी है, ये भूमध्य रेखा है, यहाँ अपना कन्याकुमारी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, वह कौन सा स्थान है जहाँ अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु हो गई थी? तो आपको पता होगा अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी, अंग्रेजों द्वारा बहादुर शाह जफर को रंगून भेजा गया था, तो रंगून में हो गई थी बहादुर शाह जफर की मृत्यु। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार के विकास व्यय में शामिल नहीं है, सभी को पता होगा, जो लोग थोड़े दिमाग से इस क्वेश्चन को करेंगे, रक्षा व्यय अपना उत्तर हो जाएगा। डिफेंस का देखो अलग से बजट बनता है, आप सभी को पता होगा, ठीक है, तो उत्तर हो जाएगा रक्षा व्यय।
नेपाल भूकंप त्रासदी के दौरान भारत सरकार द्वारा संचालित किए गए बचाव कार्यों को कौन सा नाम दिया गया? ऑपरेशन मैत्री नाम दिया गया था। आपको पता होगा 2015 में जब ये पेपर हुआ था उस टाइम भूकंप आए थे, ठीक है, नेपाल में भूकंप आए थे बहुत ही ज़्यादा स्केल वाले, ठीक है, तो अच्छी खासी तबाही हो गई थी वहाँ पे, तो इसीलिए ऑपरेशन मैत्री चला था। भारत ने मेडिकल जो सामान होता है, ठीक है, वो भी पहुँचाया था, फूड वगैरह पहुँचाया था, ठीक है, ऑपरेशन मैत्री इसको कहा जाता है। और बचाव कार्य के लिए भी अपनी जो टीमें होती हैं उनको भी पहुंचाया था। चलिए ऑपरेशन मैत्री भूकंप, ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से, चलिए इस क्वेश्चन के बारे में थोड़ा एक चीज़ और डिस्कस करते हैं। अभी भारत 250 मिलियन, ठीक है, देने वाला है नेपाल को, एड देने वाला है, ये कोई लोन नहीं होगा, ये एड होगी 250 मिलियन, ठीक है, तो ये भी थोड़ा कवर कर दिया मैंने। निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट स्तर का होता है? विपक्ष का नेता दोस्तों कैबिनेट स्तर का होता है। क्लियर। मथुरा डिगबोई पानीपत में परिष्करणशालाएं हैं, किसके द्वारा स्थापित की गई हैं? ठीक है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा ये परिष्करणशालाएं स्थापित की गई हैं। क्वेश्चन नंबर 71 है, निम्नलिखित में से कौन सी समिति ने मूल कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित करने का सुझाव दिया था? तो दोस्तों आपको पता होगा बयालीसवां संविधान संशोधन, ठीक है, 1976 जो हुआ था, स्वर्ण सिंह समिति इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है, स्वर्ण सिंह समिति दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा। क्लियर। दालें किसका अच्छा स्रोत हैं? तो दोस्तों प्रोटीन का अच्छा स्रोत है, विटामिन मत लगाना इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, मतलब कि अगर इस प्रकार का क्वेश्चन देखें तो विटामिन मत लगाना। ढालू सड़क पर पत्थर लुढ़काना ऊर्ध्व ऊपर की ओर उठाने से अधिक आसान होता है, क्योंकि क्योंकि पत्थर को लुढ़काने में किया गया कार्य इसे उठाने अपेक्षा कम होता है। आपको पता होगा कोई पत्थर आप उठाओगे तो ज़्यादा मेहनत लगेगी, ज़्यादा आपको पावर लगानी पड़ेगी। अगर उसको ढड़काओगे तो क्या करना, ढड़का दो सीधा, ठीक है, सड़क वैसे ही ढालू है तो ढड़क जाएगा। कॉमन सेंस का क्वेश्चन है ये तो। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 74, निम्नलिखित में से किसको संविधान की आत्मा के रूप में कहा जाता है? दोस्तों प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है। अगर इस क्वेश्चन में पूछा जाता कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है और आर्टिकल 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार अगर दिया होता है यहाँ पे, तो उत्तर क्या हो जाता अपना? भीमराव अंबेडकर के, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के आधार पर अगर संविधान की आत्मा पूछा जाए तब आप बताएंगे आर्टिकल 32, ठीक है, या फिर संवैधानिक सुधार इसको कहते हैं। चलिए, शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण किसके आ, आ, मूल पाठ हैं? तो दोस्तों यजुर्वेद के मूल पाठ हैं, ठीक है।
यजुर्वेद के मूल पाठ हैं। तो दोस्तों देखो, जो जीके के 25 क्वेश्चन थे, ठीक है, जीके के जो 25 क्वेश्चन थे उनको हम लोगों ने कवर कर लिया है। अगली जो वीडियो आएगी उसमें हम लोग ग्राम विकास के रूरल डेवलपमेंट के 25 क्वेश्चन को अच्छे से कवर करने का वहाँ प्रयास करेंगे। आपको थोड़ा अंदाज़ा लग जाएगा, ठीक है। सबसे पहले तो आपको थोड़ा अंदाज़ा लग जाएगा कि जो पिछला पेपर आया था किस प्रकार के वहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए थे, अगला जो पेपर आ सकता है उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। साथ ही साथ जो लोग लेखपाल परीक्षा की तैयारी अच्छे से करना चाहते हैं इस किताब को ले सकते हैं। आपका इसमें कंप्लीट सिलेबस पूरा कवर किया गया है, जिसमें Hindi, गणित, सामान्य ज्ञान, ग्राम विकास, करंट अफेयर भी आपके इसमें मिल जाएगा। प्रीवियस का एक पेपर दिया गया है, 1200 एमसीक्यू आपके इसमें मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों एक आपको दिया गया है इसका सिलेबस की क्या क्या दिया गया है, तो इसमें 2016 का प्रश्न पत्र, करंट अफेयर, राजस्व विभाग की जानकारी, सामान्य Hindi के टॉपिक दिए गए हैं, ये गणित के दिए गए हैं, सामान्य ज्ञान और ग्राम विकास के, ठीक है। और साथ ही साथ अपडेटेड आपको, ठीक है, इसमें पूरा study material ये मिल जाएगा। साथ ही साथ चक्षु पब्लिकेशन का देखो प्रैक्टिस सेट आता है, बहुत ही कम प्राइस में आप प्रैक्टिस सेट को अवेल कर सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी लिंक दे रहा हूँ, आप अमेज़न या फ्लिपकार्ट से जाके यहाँ इसको बाय कर सकते हैं, ठीक है। और जो कंप्लीट गाइड है सभी की मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ। ग्राम समाज विकास ग्रामीण जानकारी की भी इसकी किताब आती है, अपडेटेड पूरा इसमें study material दिया गया है, ठीक है। तो आप इनको लेके बेहतरीन तरीके से अपनी तैयारी कर सकते हैं। अपडेटेड study material अगर आप पढ़ना चाहें आपकी परीक्षा के लिए, क्लियर। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। डिस्क्रिप्शन में इन तीनों किताबों की लिंक दे रहा हूं मैं, वहां से जाके आप इनको बाय कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। Have a great day.